दिल्ली में महिलाएं अपने आपको काफी असुरक्षित महसूस करती है महिलाओं की सुरक्षा आम आदमी पार्टी की सरकार के लिए सर्वोपरी है महिलाओं की सुरक्षा के लिए आज दो बहुत बड़े निर्ने लिए गए हैं एक तो CCTV कैमरे जो आप सब लोग जानते हैं कि CCTV कैमरे लगाने के लिए पिछले दो-धाइस साल से हम लोग कोशिश कर रहे थे पूरी दिल्ली के अंदर लगबग डेड़ लाख CCTV कैमरे लगने का प्रपोजल टेंडर सपास हो चुका है सतर हजार कैमरों का सर्वे हो चुका है कंप्लीट और अब आठ जून से वो कैमरे लगने चालो हो जाएंगे और हम उम्मीद करते हैं कि दिसंबर तक ये सारे कैमरे अभी अभी मैंने मीटिंग लिए है सारे आफिसर्स की इसके अलावा एक लाख चालिस हजार और कैमरे लगने का भी प्रपोजल इसी महीने पास हो जाएगा तो लगबग दो लाख असी हजार टोटल कैमरे सीसी टीवी कैमरे पूरी दिल्ली के अंदर लगाई जाएंगे जिनके लगने का काम आठ जून से चालो हो जाएगा स्कूलों के अंदर अलग से कैमरे लग रहे हैं डेड़ लाख कैमरे सारे सरकारी स्कूलों के अंदर कैमरे लगना शुरू हो चुका है और नवंबर तक सारे कैमरे लगकर तैयार हो जाएंगे दिल्ली के सारे सरकारी स्कूलों के अंदर इसके अलावा महिलाओं की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए एक आम आदमी के घर से जब एक उसकी बेटी या उसकी पत्नी या बेहन घर से बाहर निकलती है सुबह नौकरी के लिए या कॉलेज के लिए स्कूल के लिए तो एक परिवार के लोगों का दिल धब धब करता रहता है कि पता नहीं सही सलामत वापस लोटेगी की नहीं लोटेगी पब्लिक ट्रांस्पोर्ट महिलाओं के लिए सबसे सुरक्षित माना गया है उसको ध्यान में रखते हुए सरकार ने निरने लिया है कि दिल्ली के अंदर सभी सभी डीटी सी की बसें और क्लस्टर बसें सभी बसों के अंदर और सभी और मेट्रो के अंदर महिलाओं का सफर फ्री किया जाएगा ताकि महिलाएं उसको ज्यादा से सादा पब्लिक ट्रांस्पोर्ट इस्तिमाल करके इस्तिमाल कर सकें जो कि अब ज्यादा खिराय की वज़े से महिलाएं इस्तिमाल नहीं कर पाती है जो सबसीडी दी जा रही है हम इसमें प्रावधान इस तरह से रखेंगे कि किसी के भी उपर सबसीडी थोपी नहीं जाएगी कई सारी महिलाएं अफोर्ड कर सकती हैं जो अफोर्ड कर सकती है वो अपना टिकेट खरीद के सबसीडिय उनको लेने की ज़रूरत नहीं है, बस में भी टिकेट खरीच सकती है, मेट्रो पे भी टिकेट खरीच सकती है और हम ज़्यादा से ज़्यादा उनको इनकरेच करेंगे, जो जो एफोर्ड कर सकते हैं, वो सबसीडिय का इस्तेमाल ना करें, ताकि और दूसरे लोगों को इसका फायदा मिल सकेए आफिसर्स को मैंने एक हफ़ते का टाइम दिया है, एक हफ़ते के अंदर वो डिटेल प्रपोजल बना के लाएंगे, दोनों डिटी सी भी और मेट्रो भी, कि इसको कैसे लागू किया जा सकेगा, और कब से लागू किया जा सकेगा हम कोशिश करेंगे कि दो से ती महीने के अंदर इसको लागू किया जा सकेगा, लेकिन आज हम जनता से उनके सुझाव भी मांगना चाते हैं, की इसको लागू कैसे किया जाए, इसके ऊपर जनता के सुझाव चाते हैं, एक इमेल आईडी अभी मैं दे रहा हूं, डेली women safety at gmail.com और एक एड्रेस है chairman ddc 33 शामनात मार्ग डेली 54 तो या तो चित्थी लिखके या email के जरीया आप अपना feedback दे सकते हैं तो मुटे मुटे तोर पे ये दो बड़े कदम आज महिलाओं की सुरक्षा के लिए उठाए गए